आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिल्ट प्लस भी द्वारा जारी के गए तीन रिजर्ट्स और उसके साथ ही वेकैंसीज रियोपन हुई हैं वेकैंसीज को बढ़ाया गया है और उसकी डेट भी आपको अपलाई करने के लिए एक चांस ओर दिया गया है उसमें हम जानेंगे कौन केंडियर्ट कौन कौन अपलाई कर सकते हैं उस पोस्ट के लिए या सभी अपलाई कर सकते हैं तो सबसे पहले जो बात कर रहे हैं वो पीजीटी हिंदी मेल पोस्ट कोड़ 68 by 20 की है यहां पर रिजल्ट जो है वो जारी किया गया है EWS कट ओफ यहां पर आ देख सकते हैं आपके मार्क्स अपलोड कर दिये गए हैं ओनलाईन डिटर प्लैस पर जाकर आप मार्क्स चेक कर सकते हैं और 14 अक्टूबर से 28 अक्टूबर तक 15 डेज के लिए आपको ही डोजियर लिंक एक्टिवेट किया जाएगा दूसरा रिजल्ट जो आज जारी है वो जनरल की 216.10, OBC 186.86, SC 182.30 ठीक है ये देख सकते हैं आप डोजियर लिंक ओपन होने का जो टाइम है वो 8 अक्टूबर से 1 अक्टूबर तक रहेगा तीसरा जो आज रिजल्ट जारी किया गया है वो है EVGC female postcode 36 by 20 जो कि आपका एक्जाम 30 जुलाई को हुआ था 165 candidates ने cut-off से ज़्यादा marks अपलोड की, sorry marks qualify किये थे, exam को qualify किया था और shortlisted candidates 116 हैं यहां पर अब यह आप देख सकते हैं 12 की cut-off general given 37.46 OBC 105.85 SC 90.80 और जो लिंक ओपन होगा आपका 18 अक्टूबर से लेकर 1 नमंबर तक रहेगा अब जो बात कर रहे थे हम vacancies को reschedule किया गया है तो वो आपका post code 27 by 21, advertisement number 1 by 21 जो की post है आपकी assistant for man की यहां पर जो ex-serviceman था उसकी post पहले नहीं निकाली गई थी vacancies नहीं show की गई थी लेकिन re-advertise किया गया है और यहां पर ex-serviceman की vacancies को बढ़ा दिया गया है यानि कि 16 vacancies यहां पर बढ़ी है और साफ साफ तोर पर लिखा गया है कि जो online link activate होगा वो 14 October से 28 October तक रहेगा सिर्फ वे candidate ही apply कर पाएंगे जो ex-serviceman है या जिसके लिए vacancies को बढ़ाया गया है यह आप देख सकते हैं यहां पर बाकी जो भी चीज़े हैं वो सब सेम रहेंगी और उनका अपना certificate भी upload करना होगा साथ में application के साथ दूसरा जो notice है vacancies को लेकर postcode 44 by 21 के लिए डाला गया है postcode advertisement number 221 तो यहां पर जो बात है वो LDC post के लिए है visual की total vacancies 7, hearing की 8, ortho की 6 और multiple disability जैसे जो भी है उनकी दो vacancies यहां पर रखी गई थी लेकिन उनको कम कर दिया गया है और revise करके इनको 6, 8, 7 बात वीजवली की एक vacancy बढ़ी है और multiple disability की सेम रही है तो यह changes SDMC ने इनकी vacancies में किये हैं तो यह आप देख सकते हैं ठीक है PWD category से भी application मांगे गई है और इसका भी link जो है 14 October से 28 October तक open रहेगा बाकी जो qualifications है, experience है, age criteria है वो सब सेम रहेगा थैंक्यू सो मच आज के इस वीडियो में इतना ही बाकी updates के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें थैंक्यू सो मच